Hello friends, this is ArpitDubey, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आर्ट एजुकेशन का lesson plan बनाना सीखेंगे। इससे पहले हमने फोर, चार lesson plan जो आर्ट एजुकेशन के वो देखा था कि कैसे बना सकते हैं और वो अलग-अलग टॉपिक्स पे था। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी है तो चैनल पे मैंने playlist बना दी है, आप वहाँ से जाके अपनी जो एलपी है, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की हो, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हम ये lesson plan जो है कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आप छात्र अध्यापक अगर हैं तो अपना नाम लिखेंगे, या अध्यापिका है तब भी अपना नाम लिखेंगे। इसके बाद क्लास लिखेंगे, इसके बाद आप लिखेंगे सब्जेक्ट, इसके बाद आप लिखेंगे समय और उपविषय लिखेंगे। उपविषय में आप लिखेंगे कठपुतली, मतलब इस आज के जो हमारा टॉपिक है उसमें हम पेपर से कठपुतली कैसे बनाया जाता है उसको बनाना हम सीखेंगे। और इसके बाद आप लास्ट में लिखेंगे दिनांक। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे विशिष्ट उद्देश्य। मैंने सामान्य उद्देश्य के बारे में पहली वीडियो में बता दिया था कि सामान्य उद्देश्य जो होता है आर्ट एजुकेशन से रिलेटेड होता है कि कला शिक्षा से बच्चे क्या-क्या चीज़ें सीखेंगे, वो सामान्य उद्देश्य होता है। और सभी lesson plan में वो सामान्य उद्देश्य एक जैसे होते हैं, कोई उसमें बदलाव नहीं होता। और विशिष्ट उद्देश्य होता है हम जो टॉपिक, जिस टॉपिक पे हमारा lesson plan बन रहा है उस टॉपिक से बच्चे क्या सीखेंगे, वो विशिष्ट उद्देश्य होता है। इसीलिए विशिष्ट उद्देश्य हर lesson plan का अलग-अलग होता है, ठीक है। तो ये बात आप समझ गए होंगे, तो इसीलिए हमने डायरेक्ट विशिष्ट उद्देश्य लिखा है। तो फर्स्ट पॉइंट में आप लिखेंगे सभी छात्र इस योग्य हो जाएँगे कि वे अन्य विषयों के साथ संबंधित कर सकेंगे। तो मतलब बच्चे जो है इस योग्य हो जाएँगे कि आर्ट एजुकेशन को अन्य सब्जेक्ट जो होते हैं जैसे मैथ्स हो गया, साइंस हो गया, इनके साथ जो है इसे कनेक्ट कर पाएँगे, ठीक है। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग में लिखेंगे हाथ और मस्तिष्क के बीच उचित, उचित समन्वय कर सकेंगे। तो इससे क्या, इस टॉपिक से बच्चे क्या सीखेंगे, हाथ और मस्तिष्क के समन्वय मतलब कोऑर्डिनेशन बिठा सकेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे छड़ी डंडी की सहायता से कठपुतली बना सकेंगे। मतलब इसमें क्या होगा, कई बार होता है बच्चे जो हैं, मत मान लीजिए यहाँ पर बच्चे जो है कागज़ से कठपुतली बना रहे हैं, फिर उसके बाद छड़ी डंडी और इसके बाद सॉक्स का यूज़ करके भी वो कठपुतली बनाना भविष्य के लिए सीख सकते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग में लिखेंगे सभी छात्र कठपुतली बनाने की विधि को अपने शब्दों में बता सकेंगे। तो ये हमारे विशिष्ट उद्देश्य हो गए जो आप अपने lesson plan में लिखेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री में छड़ी या डंडी जिसे बोलते हैं।
रंग बिरंगी सीट, कैंची व गोंद और इसके अलावा स्केच कलर। तो ये चार चीज़ें चाहिए आपको इस एलपी को बनाने के लिए या फिर आ, ये जो हम कठपुतली बनाने के लिए। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में आप लिखेंगे कुछ आ, कुछ छात्रों को कठपुतली के बारे में सामान्य जानकारी है, साथ ही साथ उन्हें कठपुतली का नाम नाच भी देखा है, सॉरी नाच भी देखा है। तो ये आप पूर्व ज्ञान में लिख सकते हैं। तो कई बार क्या होता है, बच्चे जो हैं पेरेंट्स के साथ घूमने जाते हैं तो वहाँ पर वो कठपुतली का नाच भी उन्होंने देख रखा है और उसका नाम जानते हैं, लेकिन बनाने का प्रोसेस जो है बहुत कम बच्चों को पता है। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न में आप थ्री कॉलम बनाएँगे, जिसमें एक पहला कॉलम है क्रम संख्या, सेकंड कॉलम छात्र अध्यापिका या छात्र अध्यापक कथन, और थर्ड कॉलम में आप लिखेंगे छात्र कथन। ठीक है। इसके बाद यहाँ पर टीचर फर्स्ट question पूछती है, आ, क्या आप कहानियाँ सुनते हैं? तो बच्चे बताते हैं हाँ, हम कहानियाँ जो है सुनते हैं। इसके बाद छात्र अध्यापिका सेकंड question बच्चों से पूछती है, आप किस प्रकार की कहानियाँ सुनना पसंद करते हैं? तो बच्चे बताते हैं कि राजा रानी वाली कहानी, साहसी जो कोई भी बालक है या कुछ भी है, राजकुमारियों आदि की। तो मतलब इन सब चीज़ों की जो कहानियाँ जो सुनना बच्चा पसंद करता है वो वो बताते हैं। इसके बाद टीचर question पूछती है थर्ड वाला कि उन माध्यमों का नाम बताइए जहाँ से आप ये कहानियाँ देख सकते हैं। तो बच्चे बताते हैं कि हम कहानियाँ टीवी से देखते हैं, थिएटर में, ड्रामा में, ड्रामा हॉल में, कठपुतलियों द्वारा, नाटकों द्वारा। ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कठपुतली आया है, तो जो भी हमारा नेक्स्ट question बनता है वो बच्चों के आंसर पे डिपेंड करता है। मतलब जो आंसर बच्चे देंगे उसी के बिहाफ पर आप नेक्स्ट question बनाएँगे। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर टीचर द्वारा छात्र अध्यापिका नेक्स्ट question पूछता है कि आपने किस प्रकार की कठपुतलियाँ देखी है? तो बच्चे बताते हैं अंगूर की कठपुतलियाँ, हाथों की छड़ी की आदि की। मतलब जो अंगूर की कठपुतली भी होती है और छड़ी की जो कठपुतली है वो भी उन्होंने देख रखी है। इसके बाद छात्र अध्यापिका लास्ट question बच्चों से पूछती है, क्या आपने कभी छड़ी डंडी की कठपुतली बनाई है? तो ये बच्चों के लिए समस्यात्मक प्रश्न हो गया, क्योंकि बच्चों ने अभी तक ये बनाया नहीं है, इसका प्रोसेस भी नहीं जानते। ठीक है। तो इस तरह से आप प्रस्तावना प्रश्न जो है अपने lesson plan में लिखेंगे।
इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे उद्देश्य कथन। अब यहाँ पर आप लिखेंगे कि छात्रों आज हम छड़ी या डंडी से कठपुतली बनाना सीखेंगे। तो इस ज़रूरी नहीं है आप इसे एक लाइन में लिखें, अगर आप और अधिक ज़्यादा में लिखना चाहते हैं तो आप बना के इसे लिख सकते हैं कि बच्चों आज हम क्या सीखेंगे, किसकी मदद से सीखेंगे, ठीक है। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप कुछ कॉलम बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला कॉलम है क्रम संख्या, और दूसरा कॉलम में आप लिखेंगे शिक्षण बिंदु, तीसरे कॉलम में लिखेंगे छात्र अध्यापिका क्रियाकलाप या छात्र अध्यापक क्रियाकलाप, और फोर्थ कॉलम में आप लिखेंगे छात्र क्रियाकलाप। ये कॉलम मतलब आ, हर इंस्टीट्यूट जो आपका कॉलेज होता है उस वो उसका अलग-अलग होता है, लेकिन ये न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग है तो आप इस पैटर्न को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको चेंजेस करना है तो आप कॉलम में चेंजेस कर सकते हैं, कोई ऐसा कुछ बड़ा काम नहीं है ये। इसके बाद आप शिक्षण बिंदु में लिखेंगे परिचय। सबसे पहले आप परिचय देंगे, तो परिचय में लिखेंगे आप सभी छात्रों को पहले से बने हुए कठपुतली को दिखाती है या दिखाना है, ठीक है। तो पहले से जो बना हुआ कठपुतली होगा बच्चों को पहले क्या करेंगे आप दिखाएंगे, तो ये आप लिखेंगे अपनी एलपी में। इसके बाद छात्र क्रियाकलाप में आप लिखेंगे छात्र कठपुतली को ध्यानपूर्वक देखते हैं। इसके बाद सेकंड शिक्षण बिंदु लिखेंगे आप छड़ी डंडी की सहायता से कठपुतली बनाना। तो इसमें आप सभी छात्रों को कठपुतली बनाने के प्रत्येक चरणों को बताएगी या बताएंगे आप, ठीक है। तो ये आप लिखेंगे अपने lesson plan में। इसके बाद आप लिखेंगे छात्र क्रियाकलाप में सभी छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं। इसके बाद आप शिक्षण बिंदु में पहला चरण लिखेंगे कठपुतली बनाने का, और छात्र अध्यापक क्रियाकलाप या छात्र अध्यापिका क्रियाकलाप में आप लिखेंगे आ, सबसे पहले पीले रंग की शीट लें, तो और उसके बाद आप लिखेंगे छात्र क्रियाकलाप में सभी छात्र निर्देश का पालन करते हैं, ठीक है। तो वो भी क्या करते हैं, एक शीट लेते हैं। इसके बाद दूसरे चरण में आप लिखेंगे उस अब उस पर एक जिराफ का चित्र बनाकर उसे काट लीजिए। तो छा आप लिखेंगे इस तरह से। इसके बाद छात्र छात्र क्रियाकलाप में आप लिखेंगे जिराफ के चित्र को बनाने व काट लेते हैं। तो बच्चे क्या करेंगे, उसको कटिंग कर लेंगे और बना के रख लेंगे अपने पास।
इसके बाद तीसरे चरण में अब छड़ी या डंडी को गोंद की सहायता से चिपका लेंगे। अंत छड़ी डंडी की कठपुतली तैयार है। तो अब क्या करना है, छड़ी या डंडी जो आपने ले रखी है उसको क्या करेंगे, उस कागज़ की जो आपने कटिंग करी थी जिराफ की, उसको क्या करना है, आपको चिपका लेना है, ठीक है। और उसके बाद आपका जो है कठपुतली तैयार हो जाएगा। तो सभी छात्र ऐसा ही करेंगे, ठीक है। इसके बाद <clears throat> मैं जैसा कि मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो आपका lesson plan है इसे आर्ट इंटीग्रेटेड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर इस lesson plan को पर्यावरण अध्ययन के साथ एकीकृत किया गया है, तो मतलब ये ArtIntegratedLessonPlan की तरह भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, अगर आपको आर्ट इंटीग आर्ट के आ, आ, मतलब आप अगर Evs के साथ इसे कनेक्ट करना चाहते हैं तो इस प्रकार से कर सकते हैं। आप लिखेंगे पर्यावरण अध्ययन के साथ एकीकृत करना। इसके बाद आप लिखेंगे छात्रों को जिराफ के बारे में अपने विचार या जानकारी प्रकट करने को कहेगी या कहेगा, ठीक है। तो इसके बाद जो है जिराफ के बारे में आप बच्चों से कुछ question पुटअप कर सकते हैं कि बच्चों जिराफ जो है वो कैसा दिखता है, कितना बड़ा होता है, उसकी विशेषताएँ क्या-क्या हैं, कहाँ पाया जाता है, ठीक है। तो छात्र क्या करेंगे, अपने जो विचार है उसको प्रकट करेंगे। इसके बाद शिक्षण बिंदु में आप लिखेंगे कठपुतली बनाना। तो इसमें आप सभी छात्रों को दूसरी छड़ी डंडी की कठपुतली बनाने को बोलेंगे या बोलेंगी, ठीक है। तो आप दूसरा जो है एक कठपुतली और बनाने के लिए बच्चों से कहेंगे। तो सभी छात्र अपनी पसंद का जो है वो कठपुतली बनाएँगे, ठीक है। अपने जो कलर होते हैं वो अपने अकॉर्डिंग चॉइस करेंगे कठपुतली का, ठीक है। इसके बाद लास्ट में आप लिखेंगे टिप्पणी। टिप्पणी में छात्रों के कार्यों को निरीक्षण करेगी या करेगा तथा उसके काम के लिए उन्हें सराहना देगा या देगी, ठीक है। तो आप अगर बच्चों को जो है रेइंफोर्समेंट देंगे, उन्हें थोड़ी सराहना देंगे तो बच्चे जो है और अच्छे से काम करना सीखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना जो प्रस्तुतिकरण है वो लिखेंगे। और मैं ये जो lesson plan है आप ArtIntegratedLessonPlan की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं इस पर नई वीडियो बना दूँगा जो आर्ट इंटीग्रेटेड की तरह होगा। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे सावधानियाँ। इससे पहले हम इमेजेस देख लेते हैं कि आपको अपने lesson plan पे किस तरह से इमेजेस को पेस्ट करना है।
तो ये जो है कुछ इमेजेस है। सबसे पहले सीट ले लिया गया था, तो आप सीट की जो इमेजेस है वो चिपका देंगे अपने lesson plan पे। इसके बाद जिराफ का चित्र बनाना, जिराफ का चित्र बनाया गया था सेकंड स्टेप में। थर्ड स्टेप में जिराफ के को सीट से काट कर निकाल लेना, मतलब जो आपने जिराफ का डिज़ाइन बनाया था उसको काट लेना है और उसे निकाल लेना है। इसके बाद जो है जिराफ के पीछे डंडी या छड़ी लगाना, तो जिराफ के पीछे अब क्या करना है, डंडी या छड़ी लगा देंगे। तो ये आपका जो है जिराफ जो कठपुतली है ये तैयार हो गया है, वो भी कागज़ की, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है इमेजेस का यूज़ भी कर सकते हैं अपने lesson plan में। अब हम बात करते हैं कि सावधानियाँ क्या-क्या रखेंगे आप। तो कागज़ को काटते समय ध्यान रखें कि बच्चों की उंगलियाँ वगैरह ना कट जाए, क्योंकि बच्चे होते हैं छोटे तो वो कटिंग सही से नहीं कर पाएँगे। तो अगर आपको अगर हेल्प की ज़रूरत है बच्चों को तो आप वो हेल्प प्रोवाइड कराएँगे। इसके बाद दूसरी सावधानी क्या बरतनी है कि कैंची का उपयोग ध्यानपूर्वक करेंगे। और तीसरी सावधानी में आप लिखेंगे साफ और सुथरा चित्र बनाएँगे बच्चे। तो ये सावधानियाँ आपको क्या करनी है, बरतनी है और अपने lesson plan में आप ये लिखेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे पुनरावृत्ति प्रश्न। अब आपने बच्चों को जो है कठपुतली बनाना सिखा दिया है कागज़ की, तो इसके बाद आप पुनरावृत्ति कुछ बच्चों से question पूछेंगे। तो फर्स्ट question यहाँ दिया हुआ है, कठपुतली बनाने के चरणों को बताइए। तो बच्चे कुछ कुछ बच्चों को पता होगा, अभी पूरा प्रोसेस बच्चों को एकदम नहीं पता होता, तो जितना भी बच्चे बताएँगे आप उसे एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद सेकंड question यहाँ पूछा गया है, जिराफ की विशेषताएँ बताते हुए अनुच्छेद लिखिए। तो ये ये question भी आप बच्चों से दे सकते हैं। उसमें क्या करेंगे, बच्चे अपने विचार जो है प्रस्तुत करेंगे जिराफ के बारे में, जो उन्होंने उसको देखा है, कहाँ पर देखा है, ये भी बता सकते हैं उसमें आप बच्चे। इसके बाद थर्ड question पूछा गया है, क्या जिराफ की गर्दन लंबी होती है? तो जिन बच्चों ने देखा होगा वो बच्चे बताएँगे कि हाँ जी, जिराफ की जो गर्दन होती है बहुत ज़्यादा लंबी होती है, उसकी हाइट भी ज़्यादा होती है, ठीक है। और ये जो पेज है, ये पेज आपको क्या करना है, जहाँ पर आप प्रस्तुतिकरण करेंगे तो उसके फ्रंट वाले पेज पे आप लगा देंगे, ठीक है। इसके बाद आप ला, लास्ट हेडिंग हमारी होगी, लिखेंगे अधिगम विस्तार कार्य। अधिगम विस्तार कार्य को गृह कार्य भी कहते हैं, ठीक है। और इस आ, इसमें आप लिखेंगे सभी छात्र अपने अपने घर पर एक एक कठपुतली बनाएँगे तथा प्रयोग करके दिखाएँगे। तो बच्चों को एक होमवर्क दिया गया है कि आप घर से भी एक कठपुतली बनाएँगे और उसको जो है उपयोग करके दिखाएँगे।
इसके बाद एक और यहाँ पर चीज़ दी हुई है, सभी बच्चे कठपुतली की सहायता से कविता सुनाएंगे। तो ये दो question दिए गए हैं, आप भी दे सकते हैं होमवर्क के लिए और अपने lesson plan में भी आप इसे लिखेंगे। तो इस तरह से आप अपना जो आर्ट का lesson plan वो बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती हुई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.